हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ की मैथ्स की वर्कशीट नंबर सेवन, जो कि 9 अप्रैल 2021 की है। और इस वर्कशीट को शुरू करने से पहले जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास ही पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। संख्या गुब्बारे भाग दो, यानी पिछली worksheet में हम लोगों ने पढ़ी पढ़ा ही था कि संख्या को कैसे खोलते हैं और मैंने आपको सिखाया भी था। तो आपको याद होगा अली और रितु थे जिन्होंने डाके भैया की मदद की थी और संख्याओं को खोलकर पढ़ा था। तो आज उन्हीं का भाग दो है। आपने संख्या गुब्बारे वाली worksheet में देखा था कि अली और रितु ने किस प्रकार से डाकिए भैया के घर के नंबर पढ़ने में मदद की थी। डाकिया भैया ने जितनी भी चिट्ठियाँ अली और रितु से पढ़वाई थीं वे सभी थोड़ी देर में बांट दीं। अब उन्होंने सोचा कि कुछ समय अभी बाकी है, क्यों ना बाकी चिट्ठियों के भी पते इन्हीं बच्चों से पढ़वा कर बांटता जाऊं। डाकिए भैया फिर से अली और रितु के घर पहुंच गए, फिर से उन उन चिट्ठियों को बांटने। उन्होंने दोनों से बाकी चिट्ठियों के पते पढ़ने का अनुरोध किया। अली और रितु ने उनका अनुरोध मान लिया और बाकी बची हुई चिट्ठियों में से एक का पता पढ़ने का प्रयास करने लगे, परंतु अब वे दोनों ही संख्या को नहीं पढ़ पा रहे थे। अब रितु और अली दोनों ही संख्या को नहीं पढ़ पा रहे थे। इतने में उनकी मम्मी अंदर आ गई, अंदर से आ गई। अली ने मम्मी को चिट्ठी दिखाई। मम्मी ने भी अली और रितु को संख्या खोलकर पढ़ना सिखाया कुछ इस तरह। तो अब मम्मी उन्हें सिखाती हैं संख्या कैसे खोलते हैं। जैसे ये है आपका नंबर, हम उसी प्रकार से करेंगे जैसा हमने पिछली worksheet में खोला था। यहाँ पर अगर हम पहली संख्या देखें तो वो है एक। क्या है? पहली संख्या एक है। तो एक के आगे कितनी संख्या है? एक, दो, तीन, तीन संख्या है, है ना? फोर सिक्स एट, एक के आगे तीन संख्या है तो हम एक के आगे तीन ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है? एक के आगे तीन ज़ीरो। ओके बच्चों, और अब अगर हम देखें अगली संख्या को तो वो है यहाँ पर चार, और चार के आगे कितनी संख्या है? एक, दो, दो संख्या है, तो चार के आगे हम दो ज़ीरो लगा देंगे। अब यहाँ पर छः आ जाता है, छः के आगे एक संख्या है तो छः के आगे हम एक ज़ीरो लगा देंगे। और आखिर में आठ, आठ के आगे एक भी संख्या नहीं है तो आठ को हम आठ ही लिख देंगे, ठीक है बच्चों? इसके आगे एक भी ज़ीरो नहीं लगाएंगे। इस प्रकार से हम सारी संख्याओं को खोलकर लिख लेते हैं। अब अली और रितु दोनों ने संख्या पढ़ ली। दोनों को संख्या पढ़ना इतना अच्छा लगा कि उन्होंने डाकिए भैया से सारी चिट्ठियां निकलवा ली और उन पर लिखे पतों की संख्या पढ़ने लगे। क्या आप भी उनके साथ संख्या पढ़ने का प्रयास करेंगे? नीचे लिखी कुछ संख्याओं को खोलकर लिखिए। तो यहाँ कुछ संख्या दी गई हैं, इनको हम उसी प्रकार से खोलकर लिख देते हैं। पहला संख्या है दो, दो के आगे तीन संख्या दी गई हैं तो दो के आगे हम तीन ज़ीरो लगा देते हैं। एक, दो, तीन, ठीक है बच्चों।
उसके बाद तीन है, तीन के आगे दो संख्या दी गई हैं तो तीन के आगे हम दो ज़ीरो लगा देते हैं। उसके बाद चार है, चार के आगे एक संख्या है तो चार के आगे हम एक ज़ीरो लगा देते हैं और पाँच के आगे एक भी संख्या नहीं है तो पाँच को हम पाँच ही लिख देते हैं, ठीक है। Two thousand three hundred forty five इस तरीके से हो जाएगा। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड एट्टी, तो कैसे होगा? थ्री थाउजेंड, थाउजेंड के आगे थ्री ज़ीरो होती हैं, फाइव हंड्रेड और एट्टी, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से हम इसको कर लेंगे। अब ऐसे ही इसको देखो, पाँच, पाँच के आगे एक दो तीन संख्या है तो पाँच के आगे हम एक दो तीन ज़ीरो लगा देंगे। आठ, आठ के आगे दो संख्या है तो आठ के आगे हम दो ज़ीरो लगा देंगे। ज़ीरो के आगे एक संख्या है तो ज़ीरो के आगे हम एक ज़ीरो लगा देंगे और छः के आगे एक भी संख्या नहीं है तो छः को हम छः ही लिखेंगे। तो ये क्या बन गया? फिर five thousand eight hundred six, ठीक है, five thousand eight hundred six. अब ऐसे ही हम आगे देखें, आगे क्या है? Six thousand nine hundred eighty three, six thousand nine hundred eighty three, six के आगे तीन संख्या है तो हम तीन ज़ीरो लगा देंगे। बाकी फिर नाइन के आगे दो संख्या है तो हम नौ के आगे दो ज़ीरो लगा देंगे। आठ के आगे एक संख्या है तो आठ के आगे एक ज़ीरो और तीन के आगे एक भी संख्या नहीं है तो तीन को तीन ही लिखेंगे। तो ये हो गया six thousand nine hundred eighty three. अब अगला है eight thousand five hundred seventy four. Eight के आगे एक दो तीन, तीन संख्या है तो तीन ज़ीरो। पाँच के आगे दो संख्या है तो दो ज़ीरो। सात के आगे एक संख्या है तो हम सात के आगे एक ज़ीरो लगा देते हैं और चार के आगे एक भी संख्या नहीं है तो चार लिख देते हैं। अभी मैं इन सभी को आपको एक बार दिखा दूंगी। फोर थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स, चार के आगे तीन संख्या तो तीन ज़ीरो, ज़ीरो के आगे दो संख्या तो दो ज़ीरो, दो के आगे एक संख्या तो बीस और छः के आगे एक भी संख्या नहीं तो छः, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमने खोलकर लिख लिए हैं, ठीक है बच्चों। तो ये हमने संख्या खोलना सीखा और I hope आपको अच्छी तरीके से समझ आया होगा। आप इसको एक बार अपनी कॉपी में लिख लीजिए और अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप लोग मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you.